चलो अब इस पे आ जाते हैं यार, बेसिक से स्टार्ट करेंगे, बिल्कुल जैसे मशीन हुआ था, जैसे मशीन हुआ था ना, बिल्कुल वैसे ही करेंगे, एकदम बेसिक से। चलो शुरू करते हैं। तो जैसा मैंने बोला आपको बिल्कुल पेन से पढ़ाया जाएगा, अपनी कॉपी तैयार रखना यार, मार्कर पेन जो भी यूज करते हो बिल्कुल नोट डाउन करना पड़ेगा। मार्कर या पेन जो भी यूज करते हो अलग अलग कलर के ले लेना, ठीक है। चलो तो पहले मैं बता देता हूं आप लोगों को, आज बात कर लेते हैं भाई। फॉन्ट साइज सही है ना, अब इससे बड़ा लिखूंगा तो नहीं लिख पाऊंगा मैं, वैसे लिखूंगा तो इससे छोटा ही, वो अलग बात है, इसलिए कोशिश करो लैपटॉप में देखें रेदर देन मोबाइल में, या टीवी पे लगा के देख लो, स्मार्ट टीवी है तो। अब यार देखो, इस कोर्स के अंदर टोटल ड्यूरेशन, टोटल ड्यूरेशन जो अपने को लगने वाली है वो ऑलमोस्ट कहीं ना कहीं सेवेंटी आवर्स की रहेगी, ठीक है, ऑलमोस्ट सेवेंटी आवर्स के आसपास हम लोग लगाएंगे। ये बात क्लियर है? R S E C B, R S E B के पहले करवा दो बेटा, ब्लैक स्क्रीन पे चलेगा ये कोर्स, आपको नोट डाउन करना है, ठीक है। इसके मैं कोई नोट्स वगैरह शेयर नहीं करूंगा, मैं कोई नोट्स वगैरह शेयर नहीं करूंगा, आप लोग को नोट डाउन करना है, पहले ही बता दे रहा हूं, ठीक है। आपके लिए रिक्वायरमेंट क्या है, रिक्वायरमेंट क्या क्या रहेगी आपकी? एक तो देखो स्पाइरल वाली कॉपी ले लो ऑफलाइन की तरह, ये वाला चैनल ऑफलाइन की तरह चलने वाला है, स्पाइरल वाली कॉपी ले लो, मल्टी कलर पेन ले लो, ठीक है भाई, मल्टी कलर पेन ले लो आप। और इसके अलावा ये जो कोर्स है पहले बता दे रहा हूं ब्लैक बोर्ड पे चलने वाला है। ये चीजें हैं जो आपके लिए होनी चाहिए और आपको बेसिक क्या पता होना चाहिए। प्री रिक्विजिट की अगर बात करें, प्री रिक्विजिट क्या है इसका, इसके लिए बेसिक ऑफ ईएमटी आना चाहिए। अगर देखो मैं जैसे इंडक्टर कैपेसिटर पढ़ा रहा हूं तो थोड़ा बहुत ईएमटी का आइडिया होना चाहिए। ऐसा नहीं कि यार आपको यही नहीं पता इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती है, मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है, तो तो दिक्कत हो जाएगी ना मेरे भाई, ऐसा बिल्कुल मत होने देना। तो आपको बेसिक बेसिक आइडिया होना चाहिए, एम्पियर्स लॉ क्या होता है, गॉस लॉ क्या होता है, चार्ज कैसे इलेक्ट्रिक फील्ड बनाता है, ठीक है। तो ये सब चीजें आपको पता होनी चाहिए, तभी आप इस कोर्स को बहुत अच्छे वे में समझ पाओगे। अब देखो यार, आप लोगों के लिए जो क्वेश्चंस रहते हैं, पहले मैं उन क्वेश्चंस के बारे में बात कर लेता हूं कि थ्योरी के लिए, अच्छा देखो एक चीज ध्यान रखना, मैं नोट डाउन करने का टाइम नहीं दूंगा अलग से कि भाई नोट डाउन आप लोग कर लो, जितना मेरे साथ नोट डाउन कर सकते हो कर लो। कुछ चीजें डिक्टेट कराऊंगा, ठीक है, तो कुछ चीजें डिक्टेट कराऊंगा बेटा, और इसके अलावा जो चीजें बोर्ड पे लिखी हैं तो साथ साथ लिख लेना, वरना बाद में वीडियो पॉज करके लिख लेना, सही है? क्योंकि अगर मैं खड़ा हो गया ना साइड में तो टाइम वेस्ट होगा, बट जो डिक्टेट करने वाला पार्ट है वो मैं करा दूंगा। थ्योरी के लिए देखो आपके नोट्स विल बी सफिशिएंट, आपको कोई बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है। मैं आपको रिसोर्सेज बता रहा हूं यार। प्रैक्टिस, प्रैक्टिस के लिए भी मैं आपको रिसोर्सेज बताता हूं। देखो सबसे पहले तो कनोडिया लगा सकते हो, ठीक है। दूसरी चीज आप क्या कर सकते हो, E E E C I N का पी वाई क्यू लगा सकते हो, ठीक है। तीसरी चीज आप क्या करोगे, कॉन्सेप्ट थ्रू क्वेश्चन। ये ना मेरी स्पेशल क्लास पे सीरीज पड़ी है, मैंने अभी आपको लिंक बताया ना, लिंक क्या था, tiny U R L dot com slash Ankit E S C. ये जो लिंक मैंने बताया, इस लिंक पे सारा कुछ पड़ा हुआ है, यहां से देख लेना। इवन पी वाई क्यू भी आपको यहीं पे मिल जाएंगे। नेटवर्क में जाओगे ना तो नेटवर्क में पी वाई क्यू भी यहां पे मिलेंगे। ये बात क्लियर है बेटा? ये यूट्यूब पे हमेशा अवेलेबल रहेंगे, हम लोग कोई भी बुक, कोई भी सेशन नहीं हटाते हैं यूट्यूब से। हरीश बेटा यहाँ पे स्लाइड से नहीं पढ़ाया जाएगा, यहाँ डिक्टेट करके पढ़ाया जाएगा। स्लाइड से अगर पढ़ना है तो हमारे पास अदर चैनल है ना kreatryx, दो दो चैनल पे सेम ही चीज एक ही तरीके से क्यों पढ़ाएंगे, थोड़ा अलग काम करेंगे इस बार, है ना, थोड़ा सा अलग काम करना है। ये क्लियर हो गया यार, रिसोर्सेज क्या क्या लेने वाले हैं हम लोग, रिसोर्सेज क्लियर है ना? तो आपके पास इतने क्वेश्चन हो जाएंगे ना यहां से। अगर मैं कनोडिया की बात करूं तो कनोडिया के अंदर ही आपके पास 700-800 सवाल हैं। चलो एक एवरेज मान लो कम से कम 600 होंगे। यहां पे पीवाईक्यू में आपके पास मिला मिलू के हो जाएंगे 600-700 क्वेश्चन और, तो 1300 हो गए। यहां मैंने 200-300 और करा रखे हैं, तो 1500-1600 क्वेश्चन है यहां पे ऑन एन एवरेज। यहां पे कितने क्वेश्चन अवेलेबल हैं जितना रिसोर्स बता रहा हूं, कम से कम 1500 क्वेश्चंस।